उम्र के एक पढ़ाव में जहां इंसान आराम करना पसंद करता है। नैशनल ओपन मास्टर्स में हिस्सा लिया है। तो आक्ट, गोर्ड मैटल तीन सिल्वर के अलावा इसी वर्ष मलेशिया में संपन हुई मास्टर्स अतलेटिक्स में भी दो सिल्वर ब्राउन मैटल वर्ष दो जहींद करना है। अटलीट मीट में 800 मीटर में कान से 1500 मीटर में रज़त तथा 3000 मीटर में भी रज़त पदक जीत कर भारत वर्ष का नाम रौशन किया। नावक सुरेंडर सिंग ने बताया कि 45 साल की उम्र से दोड़ना शुरू किया था और धीरे धीरे शौक के चलते राष्ट्री और अंतर राष्ट्री दोड़ों में हिस्सा लेना शुरू किया। कि मैं राइचर ने लगा था थोला धना सांस कुल्वना सुरू हो गया। पर मैंने सोचा कि मुझे अपना मिदल प्रैक्टिस करने चे दोड़ने की फिर मैंने दीरे-दीरे 1-2-3-3 किल्यों पढ़ाता गया। और फिर उसके बाद मैं में 12 km पढ़ा है उसके बाद मैंने 217 में अपनी पहली मेरा थान 21 km दौड़ी जो की पटेयारा में थी और मैंने 29 मिंट में बिना रुके को फ्लियर की तो मुझे कॉंफिडेंस हो गया कि मैं 21 km दौड़ता हूँ दौड़ सकता हूँ उसके बार मैंने 30, 32, 16, 50 km की दौड़े लगाई हैं और मैं यहां से जौड़ा जी तक बिना रुके चना जाता हूँ दौड़ जाता हूँ और कोई प्रावम में रते हैं और सेथ भी अच्छी सुरेंद्र सिंग की धरम पत्नी मीरा ने खुशी जाहिर करते हूए कहा कि बहुत अच्छा लगता है जब सुरेंद्र मैडल जीत करलाती हैं जब कभी भारत से बाहर जाती हैं तो फोन पर हुसला अफजाई करते हैं ताकि जीत कराएं हमें तो बहुत खुशी होती है कि हमें भी साथ चलने के लिए कहते हैं लेकिन गर मैं मुश्किल होती है थोड़ी हमें बहुत खुशी होती है हम हर जज़ा पहुन करते हैं ये भी हमें पहुन करते हैं हम इनका होसला और भी बढ़ते हैं स्थानी युवग जुगिंदर सिंग ने बताया कि सुरेंद्र के द्वारा इतनी ज्यादा उम्र में भी मैरसन जीतने पर हैराने होती है और युवग भी सुरेंद्र को देख कर प्रेणा ले रही है यह अंकल जी मारे लिए भी एक प्रेणा है कि अंकल जी इतनी एस जोने के बाद भी मैरसन में जाते हैं और हम इन्हीं अपने आइडिल की तरह मानते हैं और इनसे समय समय पर सीख लेते रहते हैं कि किस तरह से हमें अपने श्रील को पुष्ट रखना चाहिए और खेलों में हिस्ता रहना चाहिए